Hello student, welcome to Ashish classes PCM PCB. बच्चों आज हम लोग क्लास 11th में एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। चैप्टर है हमारा STRUCTURE OF ATOM, और STRUCTURE OF ATOM में जो हमारा आज का टॉपिक रहेगा DISCOVERY OF ELECTRON। ठीक है, तो DISCOVERY OF ELECTRON को हम इस डायग्राम के थ्रू बहुत अच्छे से समझेंगे, तो लेक्चर को पूरा जरूर देखिएगा, तभी आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को जितना हो सके लाइक और शेयर करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। अगर हम बात करते हैं, आज हमारा टॉपिक है DISCOVERY OF ELECTRON, यानी ELECTRON की डिस्कवरी कैसे हुई। ठीक है, तो बच्चों उसके लिए सबसे पहले हम बात करेंगे कि ELECTRON की डिस्कवरी किसने की थी। तो ये हमारे एक साइंटिस्ट थे जिसका नाम था जे जे थॉम्सन, और जे जे थॉम्सन ने 1897 में ELECTRON की डिस्कवरी की। ठीक, और इनका जो डिस्कवरी करने का जो एक्सपेरिमेंट था उसको बोलते हैं हम लोग cathode ray experiment, यानी कैथोड रेज एक्सपेरिमेंट के थ्रू इन्होंने ELECTRON की डिस्कवरी की। कैसे की, उसके लिए हम सबसे पहले एक डायग्राम को समझते हैं ये है क्या। जे जे थॉम्सन ने क्या किया कि बच्चों, अ, 1897 में सबसे पहले एक क्या लिया, एक डिस्चार्ज ट्यूब ली। ठीक है, इस तरीके से एक ग्लास की बनी हुई यानी कांच की बनी हुई एक डिस्चार्ज ट्यूब ले ली। ठीक है, क्योंकि उस टाइम पे क्या था कि इन्हीं ट्यूब का बहुत ही ज़्यादा चलन था और यही ट्यूब ज़्यादातर एक्सपेरिमेंट में यूज़ हो रही थी। तो इन्होंने क्या किया, एक डिस्चार्ज ट्यूब ले ली, कुछ इस तरीके से डिस्चार्ज ट्यूब ले ली। ठीक है बच्चों, डिस्चार्ज ट्यूब लेने के बाद में उन्होंने उस डिस्चार्ज ट्यूब को क्या कर दिया, इलेक्ट्रोड से फिट कर दिया। ठीक, दो इलेक्ट्रोड लगा दिए, एक इधर लगाया एक इधर लगाया, और उन दोनों इलेक्ट्रोड को एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया। यहाँ पर एक बैटरी रखी है, है ना, ये बैटरी है, और जो बैटरी थी वो काफ़ी पावरफुल बैटरी थी, यानी 10,000 वोल्ट की बैटरी थी। ठीक है, कितना वोल्टेज था, 10,000 वोल्ट की बैटरी से इन्होंने दोनों कैथोड को, दोनों इलेक्ट्रोडों को जोड़ दिया, जैसा आप देख रहे होंगे। तो जो नेगेटिव टर्मिनल से बैटरी के जुड़ा था वो हमारा क्या था, वो कैथोड था, और कैथोड नेगेटिव चार्ज होता है। और जो पॉजिटिव टर्मिनल के साथ में इलेक्ट्रोड जुड़ा था वो था हमारा एनोड। क्या था बच्चों, एनोड। तो इतना समझ में आया कि उन्होंने क्या किया कि एक डिस्चार्ज ट्यूब ली, फिर उस डिस्चार्ज ट्यूब में क्या किया कि उसमें इलेक्ट्रोड फिट कर दिए, और उन इलेक्ट्रोड्स को एक हाई वोल्टेज बैटरी यानी 10,000 वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट करा दिया। जो नेगेटिव टर्मिनल था उसका वो कैथोड था, यानी कैथोड को नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर दिया, और जो पॉजिटिव टर्मिनल था उसको एनोड बोला गया, यानी पॉजिटिव टर्मिनल से एनोड कनेक्ट था। बैटरी बड़े ही हाई वोल्टेज की बैटरी थी। यहाँ तक समझ में आया। आगे देखो बच्चों क्या किया इन्होंने, यहाँ पर क्या किया कि इस ट्यूब में एक वैक्यूम पंप लगा दिया। ठीक, वैक्यूम पंप, वैक्यूम पंप इसलिए लगाया ताकि इस ट्यूब का जो प्रेशर है वो बहुत ही लो किया जा सके। ठीक, हमें पता है कि हमारा जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वो seven six zero M M H G था, होता है। ठीक, अब इससे कम यानी टेन की power minus two M M H G pressure किया गया, यहाँ का प्रेशर बहुत ही लो कर दिया गया। अच्छा बच्चों, रीजन क्या है लो प्रेशर करने का? तो प्रेशर को लो इसलिए किया गया क्योंकि देखो अगर गैस के पार्टिकल दूर दूर हैं तो क्या इसमें करंट फ्लो हो सकती है? बिल्कुल नहीं फ्लो हो सकती है। लेकिन अगर हम प्रेशर लो करेंगे तो गैस के पार्टिकल ये पास पास आ जाएंगे और जब पास पास आ जाएंगे तो इनसे करंट क्या हो जाएगा, फ्लो हो जाएगा। यही कारण था यहाँ का जो प्रेशर था उसको बहुत ही कम कर दिया गया, ten to power minus two या minus three M M H G कर दिया गया। यहाँ तक समझ में आया कि वैक्यूम पंप का काम क्या था। और इस पर कुछ कॉस्मिक रेज भी डाली गई, ठीक है, क्या डाली गई, कुछ कॉस्मिक रेज भी डाली गई, ओके, जो हमें सन से रिसीव होती है, ठीक, कॉस्मिक रेज डाली गई। आगे देखो बच्चों, तो जब इसके वैक्यूम ट्यूब को क्या हुआ कि इन्होंने इसमें एक करंट फ्लो किया, ठीक, तो करंट जब बच्चों फ्लो किया तो यहाँ से कुछ रेज निकली, इस तरीके से यहाँ से कुछ रेज निकली, है ना, यहाँ से बहुत सारी रेज निकली, ठीक, यहाँ से किधर से निकली, कैथोड से, यानी ये cathode rays निकली जिन्हें हम लोग माइनस रेज नहीं या नेगेटिव रेज बोलते हैं। अब कॉमन सी बात है, अगर माइनस यानी कैथोड क्या है, माइनस का है, और कैथोड से अगर रेज निकलेंगी तो इनका अट्रैक्शन किधर होगा, एनोड की ओर होगा, ठीक। तो यहां से ये रेज निकली, ठीक है, ऐसे करके यहां से ये रेज निकली, ठीक, और ये नेगेटिव थी, और ये निकल करके यहाँ पर क्या हो रहा था कि ये एनोड को पेंट्रेट कर रही थी, यानी इसको पार कर रही थी, पेंट्रेट यानी इसको पार करके निकल रही थी। और निकलने के बाद में यहाँ पर एक कोटिंग कर दी गई थी बच्चों। कोटिंग किसकी की गई थी, जिंक सल्फाइड, जो फ्लोरेसेंट कोटिंग थी। फ्लोरेसेंट कोटिंग का मतलब बच्चों अब देखो ऐसे तो यहाँ पता नहीं चल रहा था, तो इन्होंने क्या किया, जो हमारे साइंटिस्ट थे इन्होंने यहाँ पर फ्लोरोसेंट कोटिंग कर दी, किसकी, जिंक सल्फाइड की। अब जिंक सल्फाइड की कोटिंग कर दी तो जो यहाँ से ये हमारी cathode rays निकल के जा रही थी, ये क्या हो रही थी, यहाँ पर जैसे ही इन पर पड़ रही थी, इस फ्लोरोसेंट कोटिंग पर पड़ रही थी, यहाँ पर एक ग्लो हो रहा था, यानी यहाँ पर कुछ लाइट सी चमक रही थी, है ना, ग्लोइंग हो रहा था। तो इससे ये पता चला कि यहाँ पर कुछ रेज आ रही हैं। अब आ कहाँ से रही, तो इधर से आएंगी, तो यहाँ पर ये हमें पता चल रहा था, ठीक है। अब ये नेगेटिव रेज थी तो कॉमन सी बात है, ये अगर इधर से की ओर जाएंगी तो करंट इधर की ओर फ्लो होगा।
ठीक है, तो इन्हीं रेज को जे जे थॉम्सन ने क्या बोला, electron बोला, और यहीं से electron की डिस्कवरी होती है बच्चों। ठीक है, समझ में आया, यहीं से electron की डिस्कवरी हुई। ठीक है, और फिर इन्हीं को क्या बोला गया बच्चों, electron बोला गया। ठीक, अगर electron इधर फ्लो करेंगे, फ्लो ऑफ electron इधर होगा तो करंट इधर फ्लो होगा। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर electron की डिस्कवरी होगी। आपको समझ में आया होगा, ज़्यादा कुछ इसमें है ना, है नहीं। ठीक, अब देखो बच्चों, इसमें कंक्लूजन निकाला गया। कंक्लूजन क्या निकाला गया? कंक्लूजन ये निकाला गया कि जो cathode rays होंगी वो ऑलवेज स्ट्रेट पाथ में चलती हैं। मतलब ये ऐसा नहीं कि cathode rays हमारी कुछ इस तरीके से जिग-जैग करें, ये गलत हो जाएगा। cathode rays बच्चों क्या होता है, हमेशा स्ट्रेट लाइन में जाती हैं। ओके, तो cathode rays क्या होती है, हमेशा स्ट्रेट लाइट में जा, वे में जाती, लाइन में जाती हैं। दूसरा पॉइंट बच्चों, एक और इन, अ, cathode rays की क्वालिटी थी क्या कि cathode rays के बीच में अगर यहाँ पर लाइट व्हील बना के कुछ रख दिया जाए तो ये इसको घुमा देती थी। रास्ते में अगर कोई, अ, लाइट व्हील टाइप का लगा दिया जाए तो ये उसको घुमा देती थी। यहाँ तक समझ में आया। cathode rays की एक और क्वालिटी थी बच्चों, अगर हम cathode rays के बीच में कोई हाई मेटल फॉइल लगा देते थे, है ना, तो ये उस मेटल फॉइल को क्रॉस करके उसके बाद में ये एक्स रेज में भी कन्वर्ट हो जाती हैं और यहीं से हमारी एक्स रेज भी बन जाती हैं। समझ में आया होगा बच्चों, ठीक है। तो आपको समझ में आया होगा कि electron की डिस्कवरी कैसे हुई, किसने की, जे जे थॉम्सन ने की और अपने cathode ray एक्सपेरिमेंट से की, है ना। तो इस लेक्चर में हम इतना ही पढ़ेंगे, ठीक है। तो समझ में आया होगा, और अगर समझ में आया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को जितना हो सके लाइक करिएगा। Thank you for this class.